Hello everyone, welcome back to Binge Cravings. और आज की हमारी recipe बहुत ही इंटरेस्टिंग है, साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी। ब्रेकफास्ट में मैंने काले चने बनाए थे, उसमें से थोड़े से काले चने बच गए थे, तो उन्हीं चनों के साथ में मैंने इस recipe को तैयार किया है। यानी आज की recipe में हम लेफ्ट ओवर सामान से बनाने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही टेस्टी सी अपनी मेन कोर्स की एक डिश। आप इसे रोटी के साथ में सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसे राइस के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं अपनी आज की recipe. और recipe से पहले चैनल को subscribe करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप तक मेरे हर एक नई recipe का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो सबसे पहले एक नॉनस्टिक पैन में मैं ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें ऐड करें थोड़ी सी हींग। यहाँ पर मैंने वन फोर्थ टी स्पून हींग का यूज़ किया है। साथ ही ऐड करें एक टीस्पून जीरा। जीरे के बाद में मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून बारीक कटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लें और अब हम इसके अंदर मिक्स करेंगे प्याज। यहाँ मैं आधा कप प्याज के स्लाइसेस का यूज़ कर रही हूँ। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटर। तो यहाँ टमाटर की क्वांटिटी भी ठीक प्याज के बराबर है, यानी इसके अंदर मैं आधा cup fresh tomato puree add करने जा रही हूँ। अब दोनों चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे। Recipe के बढ़िया टेस्ट के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि प्याज को आप गोल्डन ब्राउन ज़रूर भूनें। और यहाँ पर टमाटर अच्छे से भुन चुका है और अब हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं बाकी के मसाले। सबसे पहले मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, हाफ टी स्पून गरम मसाला। सारे मसाले को हम अच्छे से फिर से भून लेंगे। आज की recipe में इंग्रेडिएंट्स की जो क्वांटिटी मैंने यूज़ की है वो लगभग छः लोगों को सर्व करेगी। और प्याज और टमाटर के बाद में अब बारी आती है इसके अंदर उबले हुए आलू ऐड करने की। यहाँ पर मैंने आधा कप उबला हुआ और कद्दूकस किया हुआ आलू इसके अंदर मिक्स किया है। तो सारे मसाले के साथ में आलू अच्छे से मिक्स करने के बाद में हम इसके अंदर ऐड करेंगे पानी। पानी की क्वांटिटी इस बात पर डिपेंड करती है कि आपको किस तरह की कंसिस्टेंसी पसंद है। अगर आपको ये बाद में थिक भी लगे तो आप थोड़ा सा पानी इसमें बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने लगभग 200 सौ एम एल पानी ऐड कर दिया है और अब मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ एक कप उबले हुए काले चने। गैस की फ्लेम को इस समय फुल पर कर दें और अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लें। और इसी पॉइंट पर हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक। नमक की क्वांटिटी आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखनी है। साथ ही इस बात का ध्यान रखना है कि अगर चने उबालते समय आपने नमक उसके अंदर डाला था तो नमक की क्वांटिटी इस पॉइंट पर थोड़ी सी कम रखें। तो ये लीजिए, मैंने डाल दिया है नमक इसके अंदर और नमक डालने के बाद में फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम गैस की फ्लेम को लो पर कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे ढककर पकाएंगे। लगभग पाँच मिनट तक हमें इसे अच्छे से ढककर पकाना है।
और पाँच मिनट के बाद में हमारी recipe बनकर एकदम तैयार है। आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितनी बढ़िया लग रही है। और शुरुआत में हमने केवल इसे बनाते हुए दो टेबल स्पून ऑयल का यूज़ किया है, तो बहुत ही कम ऑयल में बहुत ही हेल्दी recipe बनकर तैयार है। और अब गैस की फ्लेम को बंद कर दें और गार्निशिंग के लिए हम इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया ऐड करते वक्त ये ध्यान रखें कि सर्व करने से ठीक पहले ही किसी भी recipe के अंदर आप हरा धनिया ऐड करें, क्योंकि अगर बहुत देर पहले आप धनिया किसी भी recipe में ऐड कर देते हैं तो उसका रंग थोड़ा ख़राब हो जाता है और जबकि जो ताज़ा ताज़ा धनिया होता है उससे हमारी जो recipe है वो बहुत अच्छी लगती है। और ये लीजिए हमारी recipe बनकर एकदम तैयार है। लग रही है ना ये देखने में एकदम टेम्पटिंग। तो आज की इस recipe को ज़रूर try करें और आपको ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ। Till then take care and keep watching BingeCravings.